नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का एक बार फिर से। दिवाली के 11 दिन पहले करवा चौथ का व्रत रखा जाता है और हर साल कार्तिक महीने के कृष्ण पक्ष की चतुर्थी को करवा चौथ का व्रत रखा जाता है। करवा चौथ का त्यौहार श्रृंगार और सुहाग का त्यौहार माना जाता है, दिन माना जाता है। इस दिन सुहागिन महिलाएं और जो कुंवारी कन्या होती, कुंवारी लड़कियां होती हैं, अपने जीवन साथी की लंबी आयु के लिए जो महिला होती है वो व्रत रखती है और जो कुंवारी कन्या होती हैं ये अच्छे पति की प्राप्ति के लिए व्रत निर्जला रूप से इस व्रत को रखा जाता है। तो और इस बार करवा चौथ के दिन सिद्धि योग बन रहे हैं, कृतिका नक्षत्र है, रोहिणी नक्षत्र का संयोग बन रहे हैं और ऐसा माना जाता है ये तीनों योग में पूजा करने से महिलाओं को सौभाग्यवती होने का वरदान प्राप्त होती है, जीवन में चेहरे कष्ट मिटती हैं और जो कुंवारी लड़कियां व्रत रखी हैं उसे अच्छे पति की प्राप्ति होती है। करवा चौथ पर चंद्रमा का पूजन जो होता है, सोलह श्रृंगार होता है, इसका खासकर महत्व बताए जाते हैं। तो यह वीडियो ध्यान से देखना। आज मैं आप लोगों को करवा चौथ से जुड़ी हुई संपूर्ण जानकारी बताऊंगा। करवा चौथ के दिन माता बहनों को कौन सी साड़ी पहनना चाहिए, करवा चौथ के दिन क्या नहीं करना चाहिए, करवा चौथ के दिन अगर गर्भवती महिला व्रत रखें तो किस प्रकार से व्रत रखना चाहिए और करवा चौथ में आखिर जो महिला हैं ये चांद की पूजा क्यों करते हैं, सारे जानकारी इस वीडियो में मैं आप लोगों को विस्तार से बताऊंगा। वीडियो को ध्यान से देखना। हमारे चैनल का मकसद है जनहित एवं जन कल्याण करना। prachin Gyan चैनल का मकसद है हिंदुत्व को बढ़ाना। हम हिंदू धर्म के जो पौराणिक कथा होते हैं, जो त्यौहार होते हैं, सभी की जानकारी आप सभी दर्शकों को बताते हैं। अपने फायदे के लिए वीडियो को ध्यान से देखना। इस वीडियो को देखने के बाद आपको अन्य वीडियो देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। और हाँ, आप सभी दर्शकों से निवेदन करना चाहूंगा, वीडियो को लाइक कर चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना और कमेंट बॉक्स में जय करवा माता जरूर लिखना। मैं प्रार्थना करूंगा कि माता रानी आप सभी दर्शकों के जितने भी आप हमारे वीडियो को देख रहे हैं सभी की मनोकामना पूर्ण करें। तो एक पौराणिक कथा के अनुसार एक गांव में करवा देवी, एक करवा देवी, एक करवा के नाम से एक महिला रहती थी जिसे करवा देवी कहते हैं। तो ध्यान से सुनना, करवा देवी अपने पति के साथ तुंगभद्रा नदी के निकट रहती थी और एक दिन करवा के पति स्नान के लिए नदी में गए तो मगरमच्छ ने उनका पैर पकड़ लिया और अंदर की ओर खींचने लगी। रक्षा के लिए उसने अपने पत्नी को पुकारा। पति को मृत्यु के मुख देख करके, मृत्यु के मुख जाता देख करके एक कच्चे धागे से मगरमच्छ को करवा माता ने बांध दिया। देखिए, जो सतीत्व होती हैं, ऐसे पतिव्रता पत्नी के अंदर इतना ज्यादा चमत्कारिक शक्तियां हो जाती हैं, चाहे तो सूर्य चंद्रमा को अपनी मुट्ठी में बांध सकते हैं। इसलिए मैं प्रत्येक माता बहनों को कहना चाहूंगा, करवा चौथ की व्रत जरूर रखना चाहिए। ध्यान से सुनिए इधर कथा। पतिव्रत पत्नी करवा के जाल में मगरमच्छ ऐसे बंधे, कच्चे धागे में ऐसे बंधे, हिलना बिल्कुल ही उनका मुश्किल हो गया। पति की हालत बहुत उनके नाजुक थी। इसके बाद करवा देवी ने यमराज को पुकारा। वहां पे जी प्रकट हुए और पति की रक्षा की जीवन दान और मगरमच्छ को मृत्यु देने का आग्रह किया। ध्यान से सुनना। तो यमराज ने कहा कि अभी मगरमच्छ की आयु शेष है, लेकिन तुम्हारे पति की यमलोक जाने का समय आ चुका है। करवा माता क्रोधित हो गई और ऐसा न करने पर यमराज को श्राप देने की धमकी दी, चेतावनी दी। यमराज ने करवा देवी के सतीत्व से प्रभावित होकर के, क्योंकि करवा माता ने कच्चे धागे से जब मगरमच्छ को बांध सकते हैं तो वो चाहें तो यमपुरी से यमराज को भी वहां से भगा सकते हैं, यहां तक कि यमराज को भी वो मृत्यु के घाट उतरवा सकते हैं, क्योंकि सतीत्व में बहुत पावर होती, ताकत होती है। तो यमराज ने डर के कारण उनके पति की आयु में वृद्धि कर दी और उन्हें जीवन दान दे दिया। वही मगरमच्छ को यमलोक भेज दिया। कहते हैं कि इस घटना के दिन कार्तिक माह के कृष्ण पक्ष की चतुर्थी थी और मान्यता है कि जो भी सुहागिन महिला पत्नी धर्म निभाते हुए निर्जला व्रत रखती हैं, सच्चे मन से ये करवा चौथ के दिन व्रत रखती हैं, तो उन्हें अखंड सौभाग्य की वरदान मिलती है। इसके बाद ही करवा चौथ का व्रत जो है उसी दिन से प्रारंभ हुआ। और भी इसके पीछे बहुत सारे कथा हैं। आप में से अधिकतर लोग करवा चौथ पर क्यों करते हैं चांद की पूजा, इसके क्या है धार्मिक महत्व, आइए इसे भी जानते हैं। अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक जरूर करना। आप हमारे वीडियो को लाइक करते हैं तो हमारे मनोबल बढ़ते हैं और आप सभी दर्शकों को फिर ज्ञान भरी अच्छे अच्छे जानकारी हम बताने के प्रयास करते हैं। तो देखिए, करवा चौथ पर क्यों करते हैं चांद की पूजा, आइए इसके जानते हैं महत्व। तो इसके पीछे एक पौराणिक कथा है। रामायण के अनुसार एक बार भगवान राम ने पूर्व दिशा की तरफ चमकते हुए चंद्रमा को देखा और अपने आसपास मौजूद सभी लोगों से पूछा कि चंद्रमा में जो कालापन दिखाई दे रहे हैं वह क्या है, और ये भी करवा चौथ की चतुर्थी ही था। तो सभी उपस्थित वहां के जितने भी लोग थे सभी ने तर्क देकर भगवान श्री राम को जवाब दिया। इस पर भगवान राम ने सभी को बताया कि चंद्रमा में कालापन उसके विष के कारण है, वही अपनी विष युक्त किरणों से वियोगी नर नारियों को जलाता है। जो चंद्रमा है ये वियोगी नर नारी, किसी वियोगी बोल सकते हैं, जैसे कि आपकी पत्नी कहीं और रहती है, पति कहीं और रहते हैं। तो मनोविज्ञान की तौर पर अगर देखा जाए तो जो पति पत्नी किसी कारणवश एक दूसरे अलग हो जाते हैं, एक दूसरे से अलग हो जाते हैं, जिनके डिवोर्स भी होने का खतरा है, तो उन पर चंद्रमा की किरण कष्ट पहुंचाती हैं, या फिर जिनके मन मुटाव होते हैं उन पर चंद्रमा की किरणें कष्ट पैदा करती हैं। इसलिए करवा चौथ पर चंद्रमा की पूजन कर महिला कामना करती हैं कि चंद्रमा के कारण उनके पति का जो वियोग न सहना पड़े और चंद्रमा उनके पति को किसी भी प्रकार के कोई नुकसान न पहुंचाए। चंद्रमा की पूजन करने से इस दिन वैवाहिक जीवन बहुत ही सुखमय हो जाता है, आपके पति पे किसी भी प्रकार के खतरे नहीं आते। और खासकर चंद्रमा की दिन इस दिन जरूर पूजा करना चाहिए। जो माता बहनें चंद्रमा की पूजन करते हैं तो ऐसा माना जाता है चंद्रमा के आशीर्वाद के प्रभाव से अब के जो वैवाहिक जीवन होती है शीतलता से गुजरती हैं, अच्छे तरीके से गुजरती हैं, वैवाहिक जीवन में खटास नहीं आती, वैवाहिक जीवन आनंद से गुजरती हैं।
इस वीडियो में जानते हैं करवा चौथ का चंद्र उदय का समय, क्योंकि तेरह अक्टूबर को देखिए करवा चौथ के आपने व्रत रखे हैं तो चंद्रमा कितने समय लगेंगे उगेंगे ये भी जानना ज़रूरी है। तो देखिए रात आठ बजकर के उन्नीस मिनट पर चंद्र उदय होगा, रात आठ बजकर के उन्नीस मिनट में चंद्र उदय होगा और इस दिन जो पूजा करने का शुभ मुहूर्त कहे गए हैं छह बजकर के एक मिनट से लेकर के सात बजकर के पंद्रह मिनट तक ये पूजा करने का सबसे अच्छा मुहूर्त है। इस वीडियो में जानते हैं करवा चौथ पर क्या ना खरीदे। माता बहनें ध्यान से सुने, क्योंकि गलत चीजों का आप चयन करते हैं जिसके कारण बाद में चल करके आपको परेशानी हो सकती है। तो सुहागिन महिलाओं को करवा चौथ के जो व्रत रखे हैं, ऐसे महिलाओं को सफेद रंग के कपड़े या फिर सफेद जो चूड़ी है ये बिल्कुल ही श्रृंगार में नहीं खरीदना, ध्यान देना। और इस दिन हो सके तो धार वाले जैसे कि चीज है, चाकू है, कैंची है, सुई है, इस प्रकार की जो चीज है इसे अशुभ के रूप में देखा जाता है। तो करवा चौथ के दिन माता बहनें ध्यान देना, बिल्कुल ही ना खरीदना। करवा चौथ के दिन घर में लाइए चार चीजें, खुशियों से भर जाएंगी आपके वैवाहिक जीवन। कौन सी चार चीजें लाना चाहिए? तो देखिए पहला है बिछिया। ध्यान से सुनना, शास्त्रों के अनुसार चौथ वाले दिन अगर चांदी की बिछिया खरीद करके लाते हैं तो इसे बहुत शुभ माना जाता है। इससे करवा माता बहुत प्रसन्न होती है, क्योंकि बिछिया सुहाग का प्रतीक होता है, इससे पति का सौभाग्य जुड़ा होता है। तो इस दिन बिछिया जरूर खरीद करके लाना चाहिए। वास्तु के अनुसार रजनीगंधा का जो पौधा होता है करवा चौथ के दिन जरूर खरीद करके लाना चाहिए। इसके पीछे कारण बता रहा हूँ। वास्तु के अनुसार देखिए पति और पत्नी के रिश्ते में जो रजनीगंधा नाम की पौधा होता है ये मिठास लाने का काम करते हैं। और करवा चौथ के व्रत क्यों रखें? ताकि आपके पति और पति और पत्नी दोनों के संबंध अच्छा रहे और पति के जीवन में कोई परेशानी न आए। तीसरा, आपको मोरपंख जरूर लाना चाहिए। देखिए अगर आप अपने बेडरूम में मोरपंख लगाते हैं करवा चौथ के दिन लाने के बाद आप जो लगा सकते हैं, तो इसे आपके बेडरूम की दीवार में लगाते हैं उत्तर दिशा में, तो अब इसे प्यार का प्रतीक माना जाता है। इसे आपके दाम्पत्य जीवन में काफी आनंद आता है। और अगर आपको धन का भाव हो तो मोर मोर का पंख इस दिन खरीद करके ला करके उत्तर दिशा में लगाते हैं तो ये धन में बढ़ोतरी करने का काम करते हैं। हमारे धर्मशास्त्र कहते हैं कांच की चूड़ी इस दिन माता बहने को जरूर खरीद करके लाना चाहिए। इसे पवित्र माना जाता है। कहा जाता है कि कांच की चूड़ी पहनने से और उसमें जो आने वाली आवाज होती है ये धन में वृद्धि करती है, क्योंकि जितने भी आप माता बहने स्त्री सबको लक्ष्मी का प्रतीक माना जाता है। जो चूड़ी से निकलने वाली आवाज होती है लक्ष्मी लक्ष्मी को खींचने का काम करता है, चुंबक चुंबक को खींचने का काम करता है। ठीक इसी प्रकार आपके जो चूड़े से आने वाली आवाज माँ लक्ष्मी को आकर्षित करता है, जिससे आपके जीवन में धन्य धन की बढ़ोतरी होती है। इस वीडियो में फिर जानते हैं कि किस रंग के कपड़े ना पहने, क्योंकि आप में से अधिकतर माता बहनें गलत कपड़ों का चुनाव करती हैं। हमारे धर्मशास्त्र कहते हैं इस दिन काले रंग के कपड़े नहीं पहनना चाहिए, क्योंकि ये जो दिन है ये चंद्रदेव का दिन होता है। काला रंग भगवान शनि को समर्पित है। और देखिए चंद्रमा और शनि ये दोनों एक दूसरे के घोर शत्रु हैं। तो जो शनि है ये वैवाहिक जीवन में कष्ट लाती है और वहीं पर जो चंद्रमा है वैवाहिक जीवन में सुखी लाती है। इसलिए काले रंग के कपड़े मत पहनना और हो सके तो सफेद कलर के भी कपड़े मत पहनना, क्योंकि जो सफेद कलर के कपड़े होती हैं विधवा स्त्री पहनती है। तो कौन से कपड़े का चयन करे? तो आपको बता दें कि सुहागिन महिलाओं को लाल रंग के कपड़े हैं, पिंक कलर के कपड़े हैं, पीला कलर के कपड़े हैं, हरा कलर के कपड़े हैं, इनका चयन करना चाहिए। और अगर आप अपने साड़ी के जोड़े, जो आपको साड़ी में जोड़े आपने पहने थे, अगर वो साड़ी पहनती इस व्रत के दौरान तो फिर इसे अति उत्तम माना जाता है। आप में से माता बहनें बहुत सारे हमें कमेंट करते, कमेंट करके पूछ रहे थे कि गुरुजी जो गर्भवती महिला वो कैसे व्रत रखे, ध्यान से सुनना। तो जो माता बहनें गर्भवती हैं उन्हें तो व्रत नहीं रखना चाहिए। और अगर आप व्रत रखना चाहते हैं, ध्यान से सुनना, व्रत रखना चाहते हैं तो निर्जला व्रत नहीं रखना, इससे बच्चे और माँ ये दोनों के सेहत को काफी नुकसान पहुंचा सकते हैं। तो आपको करना क्या, जो गर्भवती महिला, ऐसे महिला को दूध जरूर पी लेना चाहिए या फिर नारियल का पानी पी लेना चाहिए, इससे शरीर में ऊर्जा बने रहेंगे और बच्चों को पोषक मिलेंगे। आपको किसी भी प्रकार की इसमें नुकसान नहीं है। जो माता बहनें हैं, गर्भवती हैं, नुकसान नहीं। आप करवा माता से प्रार्थना करना कि हे माता, मैं इस व्रत को तोड़ना नहीं चाहता, मैं आपके कृपा से अखंड सौभाग्यवती रहना चाहती हूँ। हे माता, मैं आपसे प्रार्थना करती हूँ कि मेरे बच्चे जो पेट में पल रहे हैं, अगर मैं कुछ भी नहीं खाऊंगी तो इनके जीवन में बुरा असर आ सकती है। तो हे माता, कृपा कर आप हमें आशीर्वाद प्रदान करें, हम इस समय कुछ चीजों को खाना चाहते हैं, इस प्रकार से खाना चाहते हैं, पीना चाहते हैं, इस प्रकार से प्रार्थना करके आप जो दूध पी सकते हैं, नारियल के पानी पी सकते हैं, कुछ फल को खा सकते हैं, इसमें दोष नहीं है। कहीं पे नहीं लिखा हमारे शास्त्रों में कि गर्भवती महिला को ये कि कठिन व्रत का पालन करना पड़ेगा। कौन कठिन व्रत का पालन करे? जो गर्भवती नहीं, इनको कठिन व्रत का पालन करना होता है। आइए जानते हैं कुछ महा उपाय, जिन उपायों से आपको आकस्मिक धन की प्राप्ति होगा और करवा माता बहुत प्रसन्न होंगे, आपके जीवन में चले तमाम प्रकार के जो कष्ट हैं, परेशानी उसे दूर करेंगे। करवा चौथ के व्रत रखने, रखने से जो आपके पति होते हैं उनकी अध्यात्म उन्नति होता है, उन्हें नए नए रोजगार प्राप्त होना शुरू हो जाते हैं। अगर किसी के पति को अगर कोई रोजगार प्राप्त नहीं हो पा रहे हैं, कोई नौकरी जल्दी छूट जाती है, फिर उनके पति के जीवन में बहुत ही ज्यादा कष्ट हैं, तो ये व्रत रखते हैं तो उनकी कष्ट दूर होते हैं। आइए जानते हैं महा उपायों को। तो जल में थोड़ा सा दूध और अक्षत डाल करके, ध्यान से सुनना, जल में थोड़ा सा दूध और अक्षत डाल करके संग से आपको चंद्रमा को अर्घ देना है। तो पति पत्नी के बीच में किसी कारणवश मन मुटाव होती है, फिर पनपने वाले जो दूरियां होती हैं, फिर आपके पति में, पति के जीवन में कोई परेशानी आ रही है जो आप देख रहे हैं, तो सारे परेशानी दूर हो जाती हैं। करवा चौथ के दिन 11 गोमती चक्र को लाल रंग की सिंदूर की डिब्बी में रख करके घर में आपको उत्तर दिशा में छिपा देना होता है। तो इस उपाय से धन की प्राप्ति होता है। मैं जितने भी उपाय बताता हूं दर्शकों, मैं चाहता हूं कि आप सभी दर्शकों को कल्याण हो और मैं आप लोगों को रामबाण प्रमाणित उपाय बताता हूं, जिस उपाय से आपका भला छिपा होता है, आपका कल्याण छिपा होता है। जो भी जितने भी व्यक्ति ने मेरे वीडियो में बताए गए आज तक जितने भी उपाय किए सभी को लाभ मिले, क्योंकि मैं शास्त्रों के अनुसार ही उपाय बताता हूँ, सरल उपाय बताता हूँ। करवा चौथ के दिन गणेश जी को घी गुड़ का भोग जरूर लगाना चाहिए। इससे आर्थिक जो संकट होती है विघ्नहर्ता भगवान गणेश जी दूर करते हैं। विघ्न हरने के लिए आप उनसे भी प्रार्थना कर सकते हैं। पूजा के बाद घी है, गुड़ है, किसी गाय को खिला सकते हैं। इससे धन संबंधी जो समस्या होती है या फिर किसी भी प्रकार के जीवन में रुकावट आ रही है, बाधा आ रही है, वह दूर होती है। इस दिन विघ्नहर्ता भगवान गणेश जी को, क्योंकि ये जो चौथ का स्वामी भगवान गणेश को कहा जाता है, मैं वीडियो को पहले बताना भूल गया, चौथ का स्वामी भगवान गणेश जी हैं। तो इस दिन विघ्नहर्ता भगवान गणेश जी को 21 गुण की गोली बना करके इसे दुर्वा घास के साथ में, सफेद दुर्वा घास मिल जाते हैं तो इसे अति उत्तम माना जाता, नहीं मिलते तो दुर्वा घास आप जो है 21 की संख्या में ले लेना और इसे आपको भगवान गणेश जी को 21 गुड़ की गोली के साथ में चढ़ा देना। इससे घर परिवार में प्रेम बढ़ता है, आपसी सहयोग बढ़ता है, आपसी मन मुटाव है वो दूर होता है, घर का वातावरण शांत रहता है, सभी प्रकार की मनोकामना की पूर्ति होता है और आपके जो जीवन है सुखमय बीतता है। आशा करता हूं कि दर्शकों करवा चौथ के बारे में जितने भी संपूर्ण जानकारी अपने इस वीडियो के माध्यम से बताया हूं, ये जानकारी जितने भी मेरे माता बहनें व्रत रखी हैं, करवा चौथ के व्रत रखी हैं, उनके जीवन में मंगलमय एवं कल्याणकारी साबित जरूर होंगे। हाँ, आशा करना चाहूंगा कि इस वीडियो को अपने तक सीमित मत रखना, इसे आगे जरूर शेयर करना। हो सकता है जो माता बहनें गर्भवती हो और इस व्रत को रखी, इस वीडियो को देखने के बाद उनका भला हो जाए। फिर जो माता बहनें काफी लंबे समय से अपने पति की कष्टों को देख रही परेशान है, तो इस वीडियो को देखने के बाद उनके पति की कष्ट दूर हो जाए। तो जनहित एवं जन कल्याण के लिए जिस प्रकार मैं आप सभी दर्शकों को जानकारी बताता हूं, उसी प्रकार आप भी इस वीडियो को आगे जरूर शेयर करें। हो सकता है एक छोटे से ये जानकारी किसी की जिंदगी को बर्बाद होने से बचा ले। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद, नमस्कार।